तो दोस्तों आज हम बात करेंगे how to become a system engineer या system administrator. तो आज इसमें सबसे पहले आपका पॉइंट आता है कि आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए। यहाँ पे बहुत से लोग बोलते हैं कि आपका बीटेक ही होना चाहिए, बीसीए ही होना चाहिए, तो ऐसा नहीं है दोस्त, आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, ये मैंडेटरी होता है एक एमएनसी कंपनी में जाने के लिए। एंड सेकेंड पॉइंट पे टेक्निकल कोई एक स्पेसिफिकेशन आप में होना चाहिए, कोई एक टेक्निकल डिग्री होनी चाहिए, आप जिसको डिप्लोमा बोलते हो। तो अगर आपके पास वो टेक्निकल डिप्लोमा है तो भी आप एक आईटी फील्ड में systems engineer या system administrator की प्रोफाइल पे जा सकते हो। तो अभी हम बात करते हैं इसके रोड मैप के बारे में। तो रोड मैप में आपको एक ऑपरेटिंग सिस्टम आना चाहिए। आप लाइनक्स पे जाना चाहते हो, आप विंडोज़ पे जाना चाहते हो या मैक पे जाना चाहते हो, तो एक आपको ऑपरेटिंग सिस्टम आना चाहिए जिसमें आप मास्टर हो, जिसमें आपको बेसिक Networking आनी चाहिए, डीएचसीपी हो गया, आईपी सेगमेंट का हो गया, आपका डीएनएस हो गया, तो बेसिक जो Networking कॉन्सेप्ट होता है वो आना चाहिए। एंड अगर आप पाइथन सीख लेते हो तो आपके लिए एक बेस्ट पॉइंट होता है। अगर आप पाइथन पढ़ रहे हो या बेसिक आपको आता है तो आपके लिए वो एक एड ऑन फीचर्स हो जाता है आपकी जॉब के लिए, तो आप पाइथन भी पढ़ सकते हो। एंड अगर आपको वी एम वेयर, एज़्योर या ए डब्ल्यू एस क्लाउड आता है तो वो मच बेटर है, क्योंकि ये फ्यूचर में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। तो आप चाहो तो बेसिक ए डब्ल्यू एस या एज़्योर भी पढ़ सकते हो systems engineer बनने के लिए, और एक बेटर salary आपको वहाँ पे मिलने वाली है। तो अगर आप फ्रेशर डायरेक्ट जाना चाहते हो, आप फ्रेशर हो, आप systems engineer या सिस्टम एडमिन में जाना चाहते हो, तो आप कहीं से इंटर्नशिप वगैरह कर सकते हो, या कहीं से आप आ, किसी इंस्टीट्यूट में ज्वाइन करके आप वहाँ पे कुछ टाइम जॉब कर सकते हो, दो चार छः महीने, और वहाँ से इंस्टीट्यूट से एक्सपीरियंस आप ले सकते हो उतना, और आप इसके बाद में system engineer job के लिए अप्लाई कर सकते हो किसी भी कंपनी में। एंड अगर आप चाहो तो सर्टिफिकेशन भी कर सकते हो, कुछ दो चार सर्टिफिकेट होते हैं वो चाहो तो आप कर सकते हो, आप ए डब्ल्यू एस में कर सकते हो, एज़्योर में कर सकते हो, सी सी एन ए में कर सकते हो, आर एच सी ए में कर सकते हो जिसको हम लाइनक्स बोलते हैं, विंडोज सर्वर में आप सर्टिफिकेशन कर सकते हो, जो कि मैंडेटरी नहीं है। अगर आप कर लेते हो किसी एक सर्टिफिकेट को तो आपके लिए वो प्लस एडवांटेज होता है, आपको इंटरव्यू में सिलेक्शन के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं, तो आप सर्टिफिकेशन के लिए भी जा सकते हो। एंड लास्ट में यहाँ पे पॉइंट आता है सॉफ्ट स्किल। तो देखो, अगर आप आ, किसी प्रोडक्ट बेस या सर्विस बेस्ड कंपनी में कहीं भी जाते हो और उस कंपनी के पास अगर क्लाइंट हैं आउट ऑफ इंडिया के और आप आउट ऑफ इंडिया के लिए काम करते हो, तो आपकी सॉफ्ट स्किल होना बहुत ज़रूरी है। तो सेवेंटी टू एट्टी परसेंट आपकी सॉफ्ट स्किल होना ज़रूरी है अगर आपको लगता है कि आपके पास प्रोजेक्ट वो है जो आउट ऑफ इंडिया का है। एंड अगर आप सिर्फ इंडिया बेस्ड कंपनी में जाना चाहते हो जो सिर्फ इंडिया में काम करती है या जिसके प्रोजेक्ट सिर्फ इंडिया में है, तो आपका on an average fifty percent, forty to fifty percent communication skill अच्छा होना चाहिए, जिसको हम सॉफ्ट स्किल बोलते हैं, एक अच्छी जॉब आईटी में लेने के लिए। बाकी कम्युनिकेशन नहीं भी होता, कई बार उन लोगों को भी जॉब मिल जाती है, depend on the company, but आप मान के चलो कि चालीस से पचास परसेंट आपका सॉफ्ट स्किल होना ही चाहिए।
एंड इसके बाद आप system engineer, system admin job के लिए अप्लाई कर सकते हो। और हो सकता है आपको थोड़ा सा टाइम लगे, एक महीने, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, तो आपको उस चीज़ से फ्रस्ट्रेट नहीं होना है। अभी नहीं तो दस पंद्रह दिन या एक महीने बाद आपको जॉब हंड्रेड परसेंट मिलने वाली है। बाकी अगर आप tech support, desktop support and networking में जॉब सर्च कर रहे हो तो नीचे मेरा बेस्ट रिज्यूमे पड़ा है और वहाँ पे पचास से साठ क्वेश्चंस पड़े हुए हैं जो कि शॉर्ट लिस्टेड क्वेश्चन है। आप अगर उनको पढ़ के इंटरव्यू देने जाते हो तो आपको अराउंड अराउंड नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट आपका इंटरव्यू निकलने वाला है। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like and subscribe. Thank you so much for coming here.